हमस्कार दोस्तों मैं हो इंजिनर सुजीत अर्शवागत अब सभी का हमारी स्वीचूट चैनल पर तो दोस्तों आज महीं आपे ड्रॉग करने वाला हूँ वो सोरा फिट वा इकत्री स्ट्रीट का वन्विश के हाउस प्लान इस पेसिंग हाउस प्लान नहीं है अचली ब्रॉग करते हाँ कही प्लान करते हाँ वां शॉत प्लान आशकूप विय जिसारे नमस्कार दोस्तों हमारे यहां पर यह वन्वेच का उस प्लान रडी है इस्ट फेसिंग ओचूप ईनल प्लान की पार्किंग के ए प्रवीजन किया है तो ए सबीजिए शे फ्यूत में प्लाइब क्या आए आए जैसे अंदर आते ही यह सामने है लिवाइंग किर्या यह के अंदर है यहां यहां healthy पुजयरू का भी प्रोवेजन किया है पुजहरों की साइज 3 feet by 4 feet है और लिविंग एरिया की साइज 10 feet by 8 feet है उसके बाद यहां पे साउथ इस्ट कोर्नर काने वास्तु शासरा की साप से किच्ण परवाइड किया है क्युचेन की साइज 10-6ft यहाँ पे सांट फिसमेगे हमने कमान टॉल एट बात का प्रोविजन किया है जिसकी इन्टरAy हमने यहाँ यहाँ पे 29 बात की साइज 5 फिट बात wrist 6 feet यहां पर हमें स्टेर्केस के पार जाने के लिए पैसेज मिलता है जिसकी वह दो फिट नो इंच है यहां पर साउथ वेस्ट कॉर्नर पर हमने स्टेर्केस ब्लॉक प्रॉइट किया है स्टेर्केस ब्लॉक भी हमने वास्तु शासर के अकरोडिंग ली प्लान किया है और इसकी साइज है 13 feet change by 5 feet जो हरे फ्लाइट है उसकी width 2 feet change है यहाँ है और सबसे लास्ट में यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट पाना पे हमने बेड्रॉम प्रवाइड किया है इस बेड्रॉम की साइज 10 feet by 9 feet change है इसमें जो external brickwork है उसकी thickness 9 inch है और जो बाकी internal brickwork है उसकी thickness 6 inch है तो अगर इसका construction area हम निकाले तो वो है 16 into 31 plus staircase block का area तो वो होएगा plus staircase block जो है तो टोटल 15 feet लंबाई बाहर बाहर इंटू 7 feet 601 square feet तो इसकी टोटल construction cost है 6 लाग 6 लाग उपीज तो दोस्तों यह था हमार आज का व्लॉग काफी बढ़िया तरीके से कोई भी room की size या फिर unit की size congested नहीं है अची तरह से properly plan किये और यहां पर आपको यह construction cost भी मिल जाती है तो दोस्तों यह था हमार आज का व्लॉग मिलते हैं हमारे next vlog में और इक बड़ी अप्लान के साथ तब तक के लिए thank you